सभी को jaijinendra. सौराष्ट्र में बसे श्री Shatrunjaya महातीर्थ का इतिहास बहुत प्राचीन और लंबा है। जहां एक और हम इस तीर्थ को अत्यंत पूजनीय मानते हैं और अनेक संसाधनों के साथ इसकी यात्रा कर सकते हैं, नवाणु तक कर सकते हैं, वहीं हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि एक समय ऐसा भी हुआ करता था जब इस महातीर्थ पे संकट के बादल छाए रहते थे। विदेशी आक्रमणकारों ने कई बार इस तीर्थ को नष्ट करने के प्रयास किए, इसकी पवित्रता को भंग की और यहाँ स्थित धार्मिक और ऐतिहासिक जिन मंदिरों को क्षति पहुंचाई। ऐसे समय में कई श्रेष्ठी और भक्तों ने jinshasan के इस महान तीर्थ की रक्षा में अपने आप को समर्पित कर दिया। उनकी गाथा को जानना, इतिहास को जानना, तप, त्याग और बलिदान को जानना, गिरिराज Shatrunjaya की गौरव गाथा को जानना हमारे लिए प्रेरणादायी तो होगा ही, साथ ही हमें इस बात का आभास भी होगा कि जिस तीर्थ की यात्रा करने को हम बहुत आम बात समझते हैं, वो वास्तविक कितना दुर्लभ था। मैं नील Jain Talks के इस 177th टॉक सेशन में Giriraj Ki Gaurav Gatha में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। हमारे साथ पैनल पर Dr. Mana Shah जुड़े हैं, जो आईआईटी गांधीनगर में humanities and social science discipline में संस्कृत की लेक्चरर है। वे LD institute of Indology Ahmedabad और BL institute of Indology Delhi जैसी संस्था में पहले संस्कृत और प्राकृत पढ़ा चुकी है। उनकी पीएचडी थीसिस 14वीं शताब्दी के jain संस्कृत ग्रंथ नाभिनंदन जीर्णोद्धार प्रबंध का विश्लेषण करती है, जो कि Shatrunjaya के पवित्र, अ, jaintirth पर चर्चा करता है। उनके शोध क्षेत्रों में संस्कृत शिक्षा शास्त्र, पांडुलिपि विज्ञान यानी कि मैन्युस्क्रिप्टोलॉजी, jain दर्शन, jain फिलोसॉफी एवं संस्कृत, प्राकृत और मध्ययुगीन गुजराती में रचित इतिहास लेखन और ऐतिहासिक साहित्य शामिल है। आज डॉक्टर शाह jain समुदाय के महान तीर्थ Shatrunjaya के उद्धार की गौरव गाथा बताने यहाँ आई है। हम आपका स्वागत करते हैं तथा आपको निमंत्रित करते हैं Dr. Mana जी आज के इस टॉक सेशन को प्रारंभ करने के लिए। प्रणाम।
प्रणाम नील भाई, बहुत बहुत धन्यवाद इस मौके के लिए। और जो जिस तरह से आपने विषय का परिचय दिया है, बहुत अच्छे से सबको परिचित करवाया है।
यहाँ पर उपस्थित सभी श्रोतागणों को मेरा प्रणाम। तो ये जो मेरा विषय है Shatrunjaya Ki Gaurav Gatha, जब भी नील भाई ने पूछा था कि इस विषय पर हम किस तरह से बात कर सके, तो कुछ Shatrunjaya से जुड़े कुछ ऐसे विषय मुझे लगे कि जो काफी अभी प्रासंगिक है और जिसके बारे में हम जानते तो हैं लेकिन उतना डेप्थ में नहीं जानते, तो वैसे ही किसी विषयों के बारे में यहाँ पर चर्चा करूँगी। उस विषय पे मैं धीरे से आऊँगी। उसके पहले जस्ट शॉर्ट में बता दूँ तो जो Shatrunjaya का हमारा इतिहास है वो आ, हम जानते हैं कि वो किस तरह से हमारे प्रथम तीर्थंकर भगवान aadinath से जुड़ा है, किस तरह से यहाँ पर अनंत जीवात्माओं को मोक्ष प्राप्त हुआ है। लेकिन जो हम थोड़ा कम जानते हैं वो ये है कि पिछले हजार सालों में, उसमें भी पिछले सात सौ, आठ सौ सालों में Shatrunjaya के साथ जो घटनाएँ हुई है Shatrunjaya के विषय में, उनके बारे में हमें काफी कम पता है या फिर कॉन्टेक्स्ट में पता नहीं है। तो जो Shatrunjaya का मध्यकालीन इतिहास है उस विषय में, उस विषय पर मैं आज बात करूँगी। सो, अ, वैसे हम सभी जानते हैं कि Shatrunjaya कहाँ है, कैसा अ, दिखता है। हम सभी के घरों में शायद Shatrunjaya की एक तस्वीर तो लगी ही होगी और रोज शायद हम Shatrunjaya के दर्शन भी करते होंगे। ये छोटा सा एक परिचय देना चाहूँगी उन लोगों के लिए शायद जिनको पता नहीं है। ये भारत के नक्शे में हमें Shatrunjaya दिख रहा है। palitana शहर में Shatrunjaya नामक जो गिरिराज है, जो पर्वत है, वो पर्वत का नाम Shatrunjaya है और इसीलिए हम इस तीर्थ को Shatrunjaya नाम से जानते हैं। लेकिन हम सब palitana ही अब कह देते हैं, लेकिन palitana वो शहर है जिसमें, जिस शहर की तलहटी में ये Shatrunjaya तीर्थ अभी बसा है। ये थोड़ा उसका क्लोजर लुक है palitana का। और अगर हम गूगल अर्थ में देखें Shatrunjaya को तो हमें एक एरियल व्यू कुछ इस तरह से मिलता है Shatrunjaya का। इसमें जो ऊपर का पार्ट है वो Shatrunjaya की नॉर्दर्न पीक है और नीचे सदर्न पीक है। हमारा जो दादा का जिनालय है वो यहाँ सदर्न पीक में है और बीच में ये जो स्क्वायर आपको दिख रहा है वो मोतीशाह की टूक है। यानी जो नॉर्दर्न पीक है वहाँ पूरी नवटूक है, फिर मोतीशाह की टूक है और सदर्न पीक में हमारी मुख्य टूक है जिसको हम दादा की टूक के नाम से जानते हैं। ये एक दूसरा व्यू है जहाँ पर आपको यहाँ पर ये दादा का जिनालय आपको दिख रहा है।
और उसी तरह से राइट साइड में नवटुक दिख रहा है, बीच में मोती शाह की टूक, और लेफ्ट साइड में जो लेफ्ट मोस्ट temple है वो हमारे दादा का मुख्य जिनालय है। अ, ये कुछ उसके स्टैटिस्टिक्स है। अभी जो अलग-अलग आंकड़े वैसे मिलते हैं, देखा जाए तो उसमें अप्रोक्सीमेटली 900 temples हैं विथ 15,000 और लेट्स से 16,000 जिन प्रतिमाएं। इस तरह से भी अगर हम नवटुक की ओर से देखें तो कुछ इस तरह से दिखता है हमारा ये Shatrunjaya. जैसे मंदिरों की एक छोटी सी नगरी कह लो, वैसा ये हमारा तीर्थ है। तो मैं यहाँ पर बात करूंगी कि यहाँ पर ये जो इतने सारे मंदिर है इस, इस शिखर की के ऊपर, वो कहाँ से आए, कैसे बने, वो एक काफी जिज्ञासा का विषय था मेरे लिए। तो एक छोटा सा मैं जिक्र करूंगी कि जब नवाणु यात्रा मैंने की थी और हर रोज काफी बार इन गलियों से, मंदिरों की गलियों के से हम जब गुजरते थे तो मुझे ये प्रश्न होता था कि ये मंदिर किसने बंधवाए होंगे, कब बंधवाए होंगे, क्यों बंधवाए होंगे, कैसे बंधवाए होंगे। और यही प्रश्नों से ये जो एक संशोधन मैंने किया था उसकी मुझे प्रेरणा मिली थी। अब मेरी बात करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर कह दूं और मेरा एक जो डिलेमा है वो भी बता दूं। डिस्क्लेमर ये है कि जब हम अ, ऐसे विषयों की चर्चा करते हैं जिसके साथ धर्म या धार्मिक आस्थाएं जुड़ी होती है, तो उसमें दो पॉइंट ऑफ व्यूज आ जाते हैं। एक पॉइंट ऑफ व्यू रहता है ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू, जिसके बारे में हमारे धर्म ग्रंथ बातें करते हैं, और दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू, जहां पर हम कोई भी विषय में जिसको मॉडर्न प्रूफ्स कहते हैं, आर्कियोलॉजिकल प्रूफ्स, लिटरेरी प्रूफ्स, इस प्रकार के, अ, के सबूत के अलावा हम बात नहीं कर सकते एकेडमिक पॉइंट्स ऑफ व्यू से। सो Shatrunjaya का भी जब अ, अभ्यास किया जाता है तो ये दोनों ही दृष्टिकोण आमने सामने आ जाते हैं, लेकिन एक संशोधन और एक श्रद्धालु दोनों की दृष्टि से ये देखना रहता है। तो मैं मानती हूँ कि क्योंकि jain धर्म अनेकांतवाद के सिद्धांत पे बना है तो हमें सारे ही दृष्टियों को एक्सेप्ट करना चाहिए, और मेरी खुद की जो अल्पमति है उसकी भी लिमिटेशन है, इसलिए मैं नहीं कहूँगी कि यही पॉइंट ऑफ व्यू सही है या वही सही है। सो दोनों ही को साथ में लेके मैं चलूंगी जब मैं मेरी बात करूंगी। तो चलिए, तो ट्रेडिशनल आइडेंटिटी जो Shatrunjaya की है वहां से मैं बात शुरू करूंगी। तो Shatrunjaya को अगर एक शब्द में कहा जाए तो वो सिद्ध भूमि के नाम से जाना जाता है कि Shatrunjaya पे अनेक आत्माएं, अनंत आत्माएं, कांकरे कांकरे अनंता सिद्धा, कि Shatrunjaya पे बहुत सारे आत्माओं ने मोक्ष प्राप्त किया है, साधना की है। तो ये एक Shatrunjaya के बारे में पहली उस, उसका सबसे पहला परिचय है और सबसे ज्यादा वाइडली एक्सेप्टेड ये एक Shatrunjaya की आइडेंटिटी है। तो इसी के आधार पे हम भी हर हो सके इतनी बार Shatrunjaya की यात्राएं करते हैं, वहां पर भी साधना करने का एक प्रयास रहता है। और वो जो आत्माएं जिन्होंने अपना लक्ष्य साधा है उन्हीं के कदमों पर चलने की हम कोशिश करते हैं। तो Shatrunjaya पर जब संलेखना हुआ या अनशन हुआ, अनशन प्राप्त करके लोगों ने मोक्ष की प्राप्ति की। तो इसी तरह से अभी हालांकि ये प्रैक्टिसेस नहीं होती, लेकिन हमारा जो एक जो जो एम है या फिर जो लक्ष्य है वो यही है कि मोक्ष प्राप्ति हो सके। अब हम थोड़े से ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से साहित्यिक जो संदर्भ मिलते हैं उस पर आते हैं। Shatrunjaya के बारे में हमें जो jain साहित्य में सबसे पहला उल्लेख मिलता है वो हमारे अंग आगमों में मिलता है। तो इनको हम कैनोनिकल टेक्स्ट कहते हैं। उसमें से भी ज्ञाता धर्म कथा और अंतकृत दशांग सूत्र, इन सूत्रों में हमें Shatrunjaya के बारे में उल्लेख मिलता है। और यहाँ पर Shatrunjaya को साधना भूमि ही कहा गया है, जहाँ पर ये सभी जीव थावच्चा पुत्र, शुक अंगारक, शैलक राजर्षि, पांच पांडव, हाँ गौतम अणगार, जाली कुमार इत्यादि लोगों ने जब आ, साधना करके मोक्ष प्राप्ति की, ये सारे उल्लेख हमें ये ग्रंथों में मिलते हैं। तो इस प्रकार हमें Shatrunjaya का जो अर्लीएस्ट रेफरेंस मिलता है, रिटर्न प्रूफ, वो यहाँ पर हमें मिलता है। और ये ग्रंथों का समय मैंने जो वल्लभी की तीसरी वाचना हुई, यानी कि अराउंड फिफ्थ सेंचुरी सीई, यानी ईसा की पांचवी शताब्दी, जब आगम लिखे गए वो समय मैंने अर्लीएस्ट पीरियड माना है। तो इसी से प्रेरणा लेके हम Shatrunjaya पर जो साधना करते हैं, Shatrunjaya रिलेटेड हम जो भी उत्सव मनाते हैं, जैसे चैत्री पूर्णिमा, कार्तिकी पूर्णिमा, और अभी-अभी जो हमने छह गांव की प्रदक्षिणा की, हाँ फागण फेरी, ये सारी जो भी हमारी साधनाएं हैं, हमारी जो भी रिचुअल्स हैं, धार्मिक क्रिया है, उनका मूल ये है कि वहां पर अनंत जीवों को मोक्ष प्राप्ति हुई, इसीलिए उनकी, उनको follow करते हुए हमें भी हो। तो ये जो Shatrunjaya की ओरिजिनल आइडेंटिटी है वो अभी तक वैसी की वैसी है और अभी भी हम आ, कोशिश करते हैं कि उसमें से थोड़ा बहुत भी हम कर सके।
और इसके जो प्रूफ्स है वो अभी भी हमें पूरे गिरिराज पे दिखते हैं, जैसे कि यहाँ पर जाली मयाली और उव्याली कुमार की इन मूर्तियों को हम देख पाते हैं। और भी Shatrunjaya पे जो छोटी-छोटी, छोटे-छोटे मंदिर दिखते हैं, जैसे देवकी के छह, छह पुत्रों का मंदिर, द्रविड़वारी खिल अईमुत्त और नारद जी की देरी, पांच पांडवों का मंदिर। ये मंदिर नवटुंक में है और बहुत कम लोग वहां जाते हैं क्योंकि वैसे नवटुक में ही कम जाते हैं, और अगर जाते हैं तो जैसे गिन के ही आते हैं कि नौ टूक हो गई, मतलब आगे बढ़ो, यहाँ वहाँ कहीं हम देखते ही नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो देखने वाली बात ये है कि Shatrunjaya की हम कोई भी पट देख ले तो देखिए यहाँ पर हमें पांच पांडव दिखते हैं। वैसे कोई भी पट अगर हम प्राचीन पट Shatrunjaya का देखेंगे तो हमें पांच पांडव तो जरूर दिखेंगे। और Shatrunjaya के जितने भी प्राचीन साहित्य में उल्लेख मिलते हैं उनमें भी ये पांच पांडवों का मंदिर, मरुदेवी माता का मंदिर, शांतिनाथ भगवान का मंदिर जो कि नव टुंक में है, इन सभी मंदिरों का उल्लेख मिलता है। यानी कि ये मंदिर अति प्राचीन है। तो हमें जरूर अब जब हम अगली बार यात्रा करें तो इन मंदिरों में जाना चाहिए ढूंढ के। ये पांच पांडवों का मंदिर जो आ, सवा सोम जी की टूंक है उसके पीछे है। तो इस प्रकार हमें आ, ये सिद्धात्माओं के दर्शन करने को मिलते हैं Shatrunjaya पे। थोड़े आगे बढ़े तो आ, आ, Shatrunjaya पर, Shatrunjaya के बारे में जो संदर्भ मिलते हैं वो थोड़े बदलते हैं। वो इस तरह से बदलते हैं कि उसमें लिखा जाता है कि अब यात्रालु इन सिद्धात्माओं की वंदना करने के लिए Shatrunjaya पर अब जाते हैं। तो पहले रेफरेंस मिलता था कि Shatrunjaya पे साधना करने या अनशन करने के लिए गए हैं, अब रेफरेंस मिलता है कि Shatrunjaya पर तीर्थ यात्रा करने के लिए लोग जा रहे हैं। तो इस प्रकार के रेफरेंसेस हमें उद्योतन सूरी जी की आठवीं शताब्दी की टेक्स्ट कुवलय माला में मिलता है, और उसी की टीका जो है कुवलय माला कहा, जो कि संस्कृत में है, उसमें भी काफी एलाबोरेटेड डिस्क्रिप्शन मिलता है Shatrunjaya का। फिर सारावली प्रकीर्णकम करके एक प्रकीर्णक ग्रंथ है जिसको भी हम आगमिक साहित्य में मानते हैं, उसमें Shatrunjaya के बारे में पहली पहली बार मिलता है कि ऋषभदेव भगवान ने पुंडरीक स्वामी को कहा कि आप वहां पर जाइए, आपका मोक्ष वहीं से है। और Shatrunjaya का नाम पुंडरीक गिरी कैसे पड़ा वो यहाँ पर हमें सबसे पहली बार जानने को मिलता है। वैसे आगमों में उसको पुंडरीक गिरी और Shatrunjaya गिरी दोनों नामों से जाना जाता है। तो पुंडरीक गिरी नाम जो Shatrunjaya का है वो भी अति प्राचीन है, ये कह सकते हैं।
तो ये समय से जब लोग सिद्धात्माओं की वंदना करने के लिए जाते हैं तो वंदना करने के लिए वहां पर कोई स्थान होना चाहिए, कोई उस चीज का एक सिंबल होना चाहिए। तो यहीं से हमें मंदिर Shatrunjaya पे है, मंदिर भरत चक्रवर्ती ने बनवाया, इस प्रकार के उल्लेख भी हमें यहीं से मिलना शुरू होते हैं। सो कह सकते हैं कि दसवीं शताब्दी से Shatrunjaya पर जो मंदिर बनने की जो प्रक्रिया थी वो बहुत स्पष्ट हो जाती है। हालांकि हम नहीं जानते कि कब से बने थे और हमारे पास उतने साधन भी नहीं है कि हम कह सके। तो साधन के अभाव में हम ये नहीं कह सकते कि वहां पर उसके पहले मंदिर नहीं थे, क्योंकि हमें जो बाहर मंत्री का जो उद्धार है उसमें कुमारपाल महाराजा और सिद्धराज जयसिंह के समय में जो उदयन मंत्री थे उनकी एक कथा आती है कि वो Shatrunjaya पर जब जाते हैं तो वो देखते हैं कि मंदिर काष्ठ के बने थे, temple वुडन थे। तो तब उनको डर लगा था कि ये जल जाएंगे, इसलिए उन्होंने तय किया कि मैं पत्थर का मंदिर बनवाऊंगा। तो उसके पहले काष्ठ के मंदिर थे और स्वाभाविक है कि अगर काष्ठ की चीजें होंगी तो हमें उतने सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस नहीं मिल पाएंगे। ये जो मूर्ति आपको दिख रही है वो Shatrunjaya पर अभी प्राप्त जितनी भी मूर्तियां हैं उनमें सबसे प्राचीन है, क्योंकि उसका जो इंस्क्रिप्शन है, शिलालेख है, उसमें ये जो संवत मिलता है एक हजार चौसठ, ये जितने भी अभी वहां पर की, के शिलालेख मिले हैं उसमें सबसे प्राचीन है। तो ये पुंडरीक स्वामी की प्रतिमा है और अभी बावन नूतन बावन जिनालय में अभी स्थापित है। यहाँ पर भी हमें उल्लेख मिलता है कि Shatrunjaya पे संलेखना ध्यान समय समय में जो एक मुनि आ, का आ, के आ, की याद में आ, किसी एक श्रावक ने ये मूर्ति की प्रतिष्ठा करवाई थी। अब मैं आती हूँ Shatrunjaya पे ये जो मंदिर आ, मंदिर बनाने की जो प्रक्रिया है जो काफी बड़ी थी, और उस समय में जब से हमें काफी सारे संदर्भ मिलते हैं, काफी सारी कथाएं मिलती हैं, और जो समय हमसे अभी देखा जाए तो काफी करीब समय था जिससे हम रिलेट कर पाते हैं, क्योंकि तभी भी वही घटनाएं होती थी जो अभी हो रही है। तो ये एक मैंने टाइमलाइन जैसा बनाया है जहां पर मैंने कंपेयर किया है कि सेंट्रल india में क्या सिचुएशन थी, उसी समय गुजरात में क्या सिचुएशन थी, और उसी समय हमारा हमारे यहाँ जो कल्चरल जो कल्चरल या रिलीजियस चेंजेस किस प्रकार से हो रहे थे। तो दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में महमूद गजनी ने सबसे पहला अटैक किया और उन्होंने रिपीटेडली काफी सारे अटैक्स किए थे। तो उस समय गुजरात में मतलब उन्होंने अटैक नॉर्दर्न india में किया था। उस समय गुजरात में सोलंकी वंश या चौलुक्य वंश की स्थापना हो रही थी और वन थाउज़ेंड ट्वेंटी सिक्स यानी एक हज़ार छब्बीस के आसपास मोहम्मद गजनी का दसवां और आखिरी अटैक हुआ था, जब उन्होंने गुजरात भी वो आ गए थे और काफी लूट चला के सोमनाथ के मंदिर को तोड़ के वहाँ पर हजारों लोगों ने अपनी जान गंवाई थी मंदिर की रक्षा करने में। आ, तो तब आ, ये घटना हो रही थी, लेकिन ये जब आक्रमण करने वाले थे वो आकर लूट के चले जाते थे, वो यहाँ पर रुकते नहीं थे। आ, उस समय गुजरात में मोढेरा सन temple, रानी की वाव भी बन रहे थे, आबू में देलवाड़ा के मंदिर भी बन रहे थे। तो एक तरफ आक्रमण हो रहा था और दूसरी तरफ मंदिरों बनने की घटनाएँ भी हो रही थी, तो उतना भी बुरा समय नहीं था। आ, फिर धीरे से हम बारहवीं शताब्दी पर में जाते हैं जब मोहम्मद घोरी का आक्रमण हुआ था। आ, तब तभी गुजरात में जयसिंह सिद्धराज और कुमारपाल राज का राज्य था। उन्हीं के समय में उनके मंत्री बाहड़ का बाहड़ ने Shatrunjaya का उद्धार भी किया था। सेंट्रल india में या नॉर्दर्न india में ये अटैक्स हो रहे थे, लेकिन गुजरात में उसके इतने ज्यादा रिफ्लेक्शंस नहीं हो रहे थे। हालाँकि जब ये सिद्धराज और कुमारपाल का समय जब खत्म होता है, उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक जो मोहम्मद घोरी का गुलाम था और उन्होंने मोहम्मद घोरी के बाद शासन शुरू किया दिल्ली में, उन्होंने गुजरात में आके अनहिलवाड़ पाटन पे तभी भी लूट चलाई थी और काफी नुकसान हुआ था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने मामलुक डायनेस्टी शुरू की, जो कि भारत की सबसे पहली इस्लामिक डायनेस्टी थी, जो कि दिल्ली में जिसका सेंटर था। तो अब दिल्ली में जो आक्रमणकार है उन्हीं की सल्तनत शुरू हो गई है और गुजरात में वो समय चालुक्य डायनेस्टी का अंत हुआ है और वाघेला डायनेस्टी शुरू हो चुकी है। वाघेला डायनेस्टी का जो समय है तब हमें वस्तुपाल और तेजपाल जैसे परम श्रावक मिलते हैं। तो तभी भी jinshasan में काफी jinshasan की प्रभावना हो रही है। दिल्ली में कुछ और सिनारियो है, गुजरात में कुछ और सिनारियो है। यहाँ पर भी वस्तुपाल तेजपाल इल्तुतमिश करके जो एक मामलुक डायनेस्टी के ही एक राजा थे, उनका आक्रमण रोकते हैं। हमें ऐसी कथा भी मिलती है कि उनकी माता को वो हज करने में आ, आ, काफी सहायभूत रहते हैं। तो ये सिनेरियो है। तो गुजरात अभी भी बच के रहा है ये मुस्लिम आक्रमणकारों से। यही समय में आबू, girnar और Shatrunjaya पे अच्छे अच्छे मंदिर बन रहे हैं। लेकिन अब समय आता है वाघेला डायनेस्टी के अंत का, विनाश का। और ये समय है जब अलाउद्दीन खिलजी ने all the way from Delhi Gujarat पे आक्रमण किया है। तो वाघेला डायनेस्टी का जो आखिरी राजा था कर्णदेव वाघेला, जिसको गुजरात में करण घेलो कहते हैं, अ, उनके अ, समय में आक्रमण हुआ खलजियों का। और उसका दो कारण बताए जाते हैं। एक कारण ये कहते हैं कि गुजरात की समृद्धि से आकर्षित होकर अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली से गुजरात तक आक्रमण किया। और दूसरा ये कहा जाता है कि उनके एक मंत्री थे माधव करके, जिन्होंने राजा के कुछ बुरे कार्य, जैसे कि उनकी पत्नी को राजा ने अपहरण किया था माधव मंत्री की, और उनके भाई को कर्णदेव वाघेला ने मार दिया था, तो बदला लेने के लिए वो अलाउद्दीन खिलजी को यहाँ गुजरात तक बुला लाते हैं। ये भी दूसरा एक कारण कहा जाता है इतिहास में। तो इस वजह से बीच में दिल्ली से गुजरात आते समय बीच में काफी सारे राज्य आ रहे हैं जहाँ पर रजवाड़े हैं राजस्थान के, वहां के राजपूत है जो बहुत ही टक्कर देते हैं, लेकिन वो सबको पार करते हुए सीधे गुजरात में आ गए ये खलजी सैन्य। और इसी समय Shatrunjaya पर भी खलजी सेना का आक्रमण होता है। अ, समय है थर्टीन हंड्रेड एंड थर्टीन। उस समय पाटन में अ, जो जो गुजरात के लोग थे वो चाहते थे कि शांति बनी रहे। तो भले ही यहाँ पर सल्तनत बदल गई है, जिनका राज्य था वो बदल गया है, लेकिन जो खलजी डायनेस्टी थी, जो खलजी सल्तनत थी, उसके नाजिम यानी उसके जो गवर्नर थे अल्प खान करके, या अलप खान भी कहते हैं, वो उस समय पाटन में थे। और उनके साथ ये जो जैन वणिक समुदाय के लोग थे उन्होंने काफी अच्छे संबंध बनाए थे, क्योंकि वो चाहते थे कि शांति बनी रहे और जो कुछ भी रहा है वो संभल के रहे। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही कम समय में पूरे भारत में, ये राइट साइड की इमेज है, खलजी सल्तनत ने पूरे भारत में अपना कब्जा जमा लिया था। ये इसके पहले कभी नहीं हुआ था। इसके पहले केवल दिल्ली और दिल्ली के आसपास का कुछ हिस्सा ही अ, रहता था दिल्ली सल्तनत का, लेकिन अब ऐसा नहीं रहा है। अ, तो ये एक काफी अ, अ, कह सकते हैं कि political imbalance या टर्ब्यूलेंस का एक पीरियड था, जब धार्मिक क्रिया को टिकाए रखना, संस्कृति को टिकाए रखना काफी मुश्किल हो गया था, क्योंकि ये जो आक्रमणकार थे, जो अब शासक बन गए थे, वो केवल शासन ही नहीं करते थे, लेकिन वो जबरदस्ती धर्मांतर धर्मांतर करते थे, वो स्त्रियों को, बच्चों को जबरदस्ती लेके उनका अपहरण करके और जगहों के बाजार में गुलाम बनाकर बेचते थे या फिर उनको फोर्सफुली अपने पास रखते थे और काफी कत्लेआम चलती थी। इसके पहले का जो समय था तब भी भारत के ये जो आपको लेफ्ट साइड में दिखते हैं भारत के राजा रजवाड़े, वो उनके बीच भी काफी सारे युद्ध होते थे, लेकिन वे केवल युद्ध भूमि में रहते थे और वो जो धर्मशास्त्र में थियोरेटिकली तो मानते ही थे, इसलिए वो स्त्रियों को, बच्चों को कुछ भी तरह से नुकसान नहीं करते थे। लेकिन अब समय काफी अलग हो गया है और बहुत सारी चीजों पे अभी आक्रमण हो रहा है, ना केवल व्यापार पे, ना केवल संपत्ति पे, लेकिन धार्मिक आस्थाओं पर भी आक्रमण हो रहे हैं। तो ऐसे समय में जो पाटन के ये वस्तुपाल, मंत्रीश्वर वस्तुपाल के Shatrunjaya पे मिला के जो उन्होंने Shatrunjaya पे जो मंदिर बनवाए थे और पानी के सरोवर बनवाए थे, उसके रिलेटेड शिलालेख है। तो ये just to give a glimpse of that period. अब हम आते हैं Shatrunjaya की, जो मैं बात कर रही हूँ कि ये जो टर्ब्यूलेंट टाइम था उस टाइम में Shatrunjaya का सस्टेनेंस और प्रोटेक्शन कैसे हुआ। तो ये जो पाटन के जो jain वणिक समुदाय था उसमें से भी समर सिंह या फिर समरा शाह करके ओशवाल वंश के जो एक ब्रेव कह सकते हैं एक वीर थे, उन्होंने अल्प खान के साथ काफी अच्छे संबंध बनाए थे और उन्होंने बहुत ही अ, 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 सोच समझ कर बहुत ही धैर्य से अल्प खान को समझाया कि आपके ही सैन्य ने हमारी हज तोड़ी है। Now he is using this exact word in Kakkasuri's Nabhinandan Jinodhar Prabandh. Here we get the exact reference, uh, sorry, this reference is in um, Ambadev Suri's Samara Raso, जो कि मध्यकालीन गुजराती भाषा में लिखा गया है। वहां पर वो कहते हैं कि आपने हमारी हज तोड़ी है, यानी कि आप उसके आ, आ, आप उसके विनाशक हो, तो अब आप उसके ब्रह्मा बन जाइए और फिर से हमें इसको बनाने की आ, आज्ञा दीजिए या फिर आप उसे बनाने की हमें परमिशन दीजिए। तो वो बहुत ही सूझबूझ से काम लेते हैं और जिन्होंने आक्रमण किया है उन्हीं से फरमान लेते हैं Shatrunjaya के उद्धार करने का। अब ये उद्धार क्या है? उद्धार शब्द को हम बहुत बार सुनते हैं। उद्धार के अनेक अर्थ बनते हैं। उद्धार का एक अर्थ है Shatrunjaya पर या फिर कहीं पर भी मंदिर बनाना, जो पवित्र स्थल है उस पर एक फिजिकल चीज बनाना जहाँ पर लोग वर्शिप कर पाए। ऑलरेडी बने हुए मंदिर में नई मूर्ति की प्रतिष्ठा करना, उसको भी उद्धार कहते हैं। अ, बने हुए जिनालय में फिर से उसका जीर्ण हो गए हैं तो उसको फिर से उसकी मरम्मत कराना और उसको रिनोवेट कराना, उसको भी अ, उद्धार कहते हैं। अ, अ, या फिर एक बनी बनाई प्रतिश मतलब प्रतिश मूर्ति है लेकिन मंदिर टूट गया है तो मंदिर को फिर से बनाना, उसको भी उद्धार कहते हैं। तो उद्धार शब्द काफी सारे अर्थ में उपयोगी हुआ है। अ, मैं ये मानती हूँ कि एक सेक्रेड लोकेशन को, एक पवित्र स्थल को तीर्थ में बनाना या फिर एक पवित्र स्थल में अ, अ, पूजा अर्चना के लिए एक स्थल बनाना, उसको हम उद्धार कह सकते हैं। और ये जो उद्धार है उस वजह से जो आस्थालु या श्रद्धालु होते हैं उनको एक माध्यम मिल जाता है, उनको एक आलंबन मिल जाता है साधना का। क्योंकि अगर मान लीजिए कि हम Shatrunjaya पे जाए और केवल भूमि हो तो हम उस भूमि पर क्या करेंगे? हम अभी इतने चंचल मन के हैं कि एक काउसक भी पूरा ठीक से नहीं कर सकते। तो अगर हमारे सामने आ, कोई प्रतिमा है तो हम वो उसको आलंबन लेके थोड़ी साधना कर पाते हैं। और राहुल जी ने तो पीछे दिखा ही दिए हैं दादा को, तो हमें अभी दादा दिख भी रहे हैं। राहुल जी आप अपना वीडियो ऑन ही रखें ताकि सामने दादा दिखे। ठीक है। तो इस प्रकार से समरा शाह ने उद्धार के लिए एक फरमान ले लिया। समरा शाह के पहले जितने भी उद्धार हुए थे वो ऐसे टर्ब्यूलेंट टाइम में नहीं हुए थे, मतलब जिसको हम हिस्टोरिकली लगे कि समय कठिन है वैसा समय नहीं था। Shatrunjaya के सोलह उद्धार माने जाते हैं। वैसे तो काफी सारे उद्धार हुए हैं क्योंकि हमारी जो जैन परंपरा है उसमें समय गणना आरा में होती है और समय अनादि है, अनंत है। तो कितने अनादि जो काल चक्र हुए हैं उस हर एक समय में Shatrunjaya माना जाता है कि शाश्वत है, तो हमेशा Shatrunjaya रहा है, और अगर रहा है तो उसके अनंत उद्धार भी हुए हैं। लेकिन ये जो हमारा करंट साइकिल ऑफ टाइम है, हमारी जो अवसर्पिणी काल में Shatrunjaya के अभी तक सोलह उद्धार हुए हैं, उसमें से जो पहले बारह उद्धार थे वो आ, हमारे जो जिसको यूनिवर्सल हिस्ट्री ऑफ jainism कहते हैं, या फिर हम जो त्रिषष्टि शलाका पुरुष का जो इतिहास है उसमें आ गए हैं बारह उद्धार। जैसे कि पहला उद्धार भरत चक्रवर्ती का, दूसरा उद्धार सगर चक्रवर्ती का। तो पहले के बारह उद्धार को हम ट्रेडिशनल उद्धार मान सकते हैं, और अंतिम जो चार उद्धार है उसमें जावड़ शाह का उद्धार, जो कि प्रोफेसर ढाकी जिसको इलेवेंथ सेंचुरी में रखते हैं, उनके बाद मंत्री बाहड़ या वाग्भट जिनको कहते हैं, उनका तेरहवीं शताब्दी में हुआ था, जिसके बारे में अभी-अभी उल्लेख हुआ। उसके बाद ये समर सिंह का उद्धार आता है जो पंद्रहवां उद्धार है। तो समर सिंह के उद्धार का जो उद्धार की जो हमें आई विटनेस अकाउंट मिलता है वो ये दो ग्रंथों में मिलता है। आचार्य कक्कसूरी, जिनके गुरुदेव ने ही उस समय आदिश्वर भगवान की प्रतिमा की प्रतिष्ठा की थी, ये उनके शिष्य थे, वो पूरा समय वहीं पर थे, उन्होंने सब कुछ देखा था। और फिर इसके ऊपर बीस साल बाद एक दो हजार संस्कृत श्लोक में एक प्रबंध काव्य लिखा था। और आचार्य अंबदेव सूरी, जो कि उस समय संघ में ही थे, पाटन से Shatrunjaya तक जो संघ गया था उनमें वो थे, उन्होंने भी सब कुछ अपनी आँखों से देखा था। और करीब करीब सौ गाथाओं में प्राचीन जो गुजराती बोलते हैं, मध्यकालीन गुजराती, उसमें उन्होंने एक छोटा सा रास लिखा था, समर समरा रासो करके। तो इन दो ग्रंथों में हमें और काफी सारे शिलालेख मिलते हैं इस उद्धार के बारे में, इससे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। इस प्रकार की हमें मूर्तियाँ भी मिलती है जो कि हम जाते हैं Shatrunjaya में, Shatrunjaya पर, लेकिन अनदेखी कर देते हैं क्योंकि हमें तो बस जल्दी जल्दी जाना है और जल्दी जल्दी आना है। आ, ये जो मूर्ति है सच्चिका देवी, जो कि कुल देवी थी समर सिंह के कुल की। तो यहाँ पर जो नीचे ये इंस्क्रिप्शन मिलता है, इस इंस्क्रिप्शन में डेट्स लिखी है कि इन डेट में इन फैमिली ने इस समय Shatrunjaya का उद्धार किया था और उसी की याद में उनकी कुल देवी की यहाँ पर प्रतिमा जी स्थापित हुई है।
ये आचार्य सिद्ध सूरी है जिन्होंने उस समय प्रतिष्ठा करवाई थी। इनकी मूर्ति हमें पालनपुर के पल्लविया जी पार्श्वनाथ भगवान के जिनालय में मिलती है। इन प्रतिमा की स्थापना उनके शिष्य यानी कि ककसूरी ने खुद ने की है। तो हमारे जो लेखक है इस ग्रंथ के, उनके हाथों प्रतिष्ठित ये मूर्ति भी अभी विद्यमान है। यहाँ पर जो राइट साइड में जो प्रतिमा ये दो दिखती है, श्रावक प्रतिमाएँ, अभी नवा आदेश्वर का जो देरासर है उसमें है। ये समरा शाह और उनकी पत्नी की प्रतिमा जी है। लेफ़्ट साइड में जो प्रतिमा जी में, जो मूर्तियाँ हैं वो राणा महिपाल की है, जिन्होंने अपनी आ, आ, आरस की, अपनी जो खान थी, अपनी जो माइन थी, मार्बल्स की माइन थी, जो अभी कुंभारिया जी के पास आरासन को माना जाता है, वहाँ से आदिश्वर दादा की मूर्ति के लिए जो शीला है वो दी थी। तो आउट ऑफ़ ग्रेटिट्यूड समर सिंह ने उनकी भी मूर्ति दादा के दरबार में ही स्थापित की थी। अभी ये दादा के दरबार में नहीं है, अभी जिनको सीमंधर स्वामी भगवान का जिनालय कहते हैं वहाँ पर गभारे में ये मूर्ति है। और बीच में ये जो मूर्ति है वो ढूँढने में मुझे काफ़ी मेहनत लगी थी। ये समर सिंह के पिताजी देशल की है और उनकी माताजी की है, जो गुरु के पास बहुत ही भग्न हृदय गए थे और बोला था कि ये मूर्ति का भंग हुआ है, अब क्या किया जाए। और उनके गुरु ने तब कहा था कि ये समय ही ऐसा है और ये समय धैर्य रखो और जरूर तुम्हारा कार्य सिद्ध होगा। तो ये समर सिंह के पिताजी देशल और समराशाह खुद। अंत में जो मूर्ति का भंग हुआ था, पूरे तीर्थ का भंग हुआ था 1313 में, उसके केवल दो साल के बाद यानी 1315 में ये उद्धार का कार्य संपूर्ण हुआ था। ये बहुत ही शॉर्ट पीरियड में इतना बड़ा अचीवमेंट है। अभी भी हम इतने शॉर्ट पीरियड में चीजें नहीं कर पाते, लेकिन उस समय उनको शासन देवी की सहायता थी और गुरुओं की कृपा थी और उनके भाव से ये कार्य दो साल की अवधि में पूर्ण हुआ था। उसके बाद कब तक ये मूर्ति रही वो हमें नहीं पता, लेकिन मतलब दिस इज़ 1315 और अब हम आ रहे हैं 1531, यानी 200 साल के बाद जब कर्मा शाह का उद्धार आया तब उनके पिताजी भी जो कि तोला शाह थे, कर्मा शाह चित्तौड़ के रहने वाले थे और वो आ, शायद मैं गलत हूँ इसलिए अभी मुझे नहीं कहना, लेकिन शायद वो पोरवाल वंश के थे। आ, उस समय उनके पिताजी तोला शाह की भावना थी कि ये मूर्ति का मैं उद्धार करवाऊं, क्योंकि जो समरा शाह की मूर्ति थी उसका शिरच्छेद हुआ था और बहुत समय तक समय आ, में इतना ज्यादा भय था आक्रमणकारों का कि श्रद्धालु केवल मूर्ति का मस्तक की ही पूजा करते थे। उतना ही नहीं, मूर्ति के दर्शन के लिए उनको काफी सारे, जिसको जिजिया जिजिया टैक्स बोलते हैं, यानी यात्रा करने के लिए जो टैक्स देना पड़ता था। अभी तो हमें हमारे गले ये बात भी नहीं उतरती क्योंकि हमें कहीं पर भी ये टैक्स नहीं देना पड़ता, लेकिन Shatrunjaya के इतिहास में कई बार ऐसा समय आया है कि यात्रालुओं को यात्रा करने में अनेकानेक मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। तो तोला शाह की ये भावना थी, लेकिन उनके गुरु ने तब कहा था कि अभी ये संभव नहीं है, तुम्हारा पुत्र ये कर पाएगा। तो तब कर्मा शाह काफी युवावस्था में थे, तो उन्होंने तब नहीं किया। गुजरात में उस समय खलजी वंश का अंत हो गया था, तुगलक वंश भी अंत हो गया था और गुजरात की ही मुस्लिम डायनेस्टी मुजफ्फरीद डायनेस्टी शुरू हो चुकी थी। एक्चुअली वो टुवर्ड्स द एंड थी, जिसको जिनके नाम से अहमदाबाद का नाम पड़ा है, अहमद शाह बादशाह, मोहम्मद बेगड़ा जो कि पावागढ़ से uh, अपना राज चलाते थे, ये सारे मुजफ्फरीद डायनेस्टी के शासक थे। तो जो बहादुर शाह करके, बहादुर शाह द सेकंड उस समय राजकुमार थे और वो अपनी जान बचाने के लिए गुजरात से भाग रहे थे। तब उन्होंने उनको ये कर्मा शाह ने चित्तौड़ में एक आश्रय दिया और काफी समय वो वहां पर एक सेफ्टी सेफ शेल्टर में रहे थे बहादुर शाह। जब समय आया तब बहादुर शाह गुजरात के बादशाह बन गए और उन्होंने अपने मित्र कर्मा शाह को याद किया और पूछा कि मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हारे लिए। और उस समय कर्मा शाह ने कहा कि आप मुझे परमिशन दीजिए, मुझे Shatrunjaya का उद्धार करना है। तो आप विचार करिए कि कितना धैर्य रख के, कितना सोच समझ के आ, कर्मा शाह ने पूरी चीज को हैंडल किया होगा, पूरी सिचुएशन को हैंडल किया होगा। और फाइनली fifteen hundred and thirty one में अभी जो हम दादा की मूर्ति की जो पूजा करते हैं वो मूर्ति की तब स्थापना हुई। यानी कि अभी आ, कुछ ही सालों में ये मूर्ति की स्थापना के, प्रतिष्ठा के 500 वर्ष जो पूरे होंगे, वो मूर्ति की स्थापना की हम बात कर रहे हैं।
यहाँ पर हमें इस घटना के भी काफी सारे शिलालेख मिलते हैं। कहते हैं कि जो दादा की मूर्ति के ऊपर जो शिलालेख है उसमें प्रतिष्ठाचार्य का नाम नहीं है, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि किसी एक गच्छ के आचार्य का नाम जुड़े और उस वजह से बाद में जो भी डिसएग्रीमेंट्स हो वैसा ना हो, उसके लिए ऐसा कहीं पर लिखा नहीं गया है। हमें केवल विवेक धीर गणी जो कि उस समय अगेन प्रेजेंट थे, this is an eye witness account, उन्होंने Shatrunjaya तीर्थोद्धार प्रबंध में ये पूरी घटना का वर्णन किया है, इसी से हमें पता चलता है। तो ये दादा की मूर्ति उस समय से अभी तक है, जो कि हमारे सद्भाग्य की बात है कि उसके बाद जो मुगल काल आया और उसमें भी जो औरंगजेब का समय आया उसमें तक ये मूर्ति रही और हम अभी भी उसकी पूजा कर पा रहे हैं। उसका कारण ये फरमान है जो कि आचार्य हीर विजय सूरी ने और उनके शिष्यगण ने, हाँ, उपाध्याय भानुचंद्र सूरी, विजय सेन सूरी, सिद्धि सिद्धिचंद्र, उपाध्याय सिद्धिचंद्र, सिद्धिचंद्र गणी इत्यादि उनका उनके जो शिष्य वर्ग थे उन्होंने मुगल कोर्ट में मुगल सल्तनत के जो शासक थे, हाँ, उनको उपदेश देकर उनको समझा के Shatrunjaya के रक्षा के लिए फरमान निकलवाए, जो कि ऐसे नौ फरमान मिलते हैं जिनमें से सात फरमान अभी भी आनंद जी कल्याण जी की पेढ़ी के पास है। आपको जो राइट साइड में फरमान दिख रहा है वो अकबर का है और लेफ्ट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में जो दिख रहा है वो अकबर का है और राइट साइड में जो दिख रहा है वो नौवा फरमान औरंगजेब का है। तो शांतिदास झवेरी जो थे, सेठ शांतिदास जिनको कहते हैं, वो काफी पिछली उम्र में थे जब इन्होंने ये आखिरी फरमान औरंगजेब से निकलवाया था। उस समय कहते हैं कि अहमदाबाद के सरसपुर विस्तार में चिंतामणि पार्श्वनाथ भगवान का उन्होंने जिनालय बंधवाया था, जो कि जिसकी नोट फ्रेंच ट्रैवलर्स और भी जो फॉरेन ट्रैवलर्स थे जो कि उस समय गुजरात से गुजरते थे, उन्होंने अपने ट्रैवलॉग्स में उल्लेख किया है कि वो अत्यंत सुंदर था, ताजमहल से भी उसकी सुंदरता काफी ज्यादा थी। तो उस मंदिर में औरंगजेब ने गाय की हत्या करवाई थी और उस मंदिर को अपूजनीय बनाया था। उसके बाद उन्होंने उस मंदिर को मस्जिद में भी।
कन्वर्ट किया था। उसके रिलेटेड भी एक फरमान उस समय औरंगज़ेब यहाँ गुजरात के गवर्नर थे, क्योंकि तब वो अभी प्रिंस थे और उनके पिताजी ने उन्होंने यहाँ पर रखा था। तो उस समय शाहजहां से फरमान निकलवाया था कि वो जगह जैन कम्युनिटी को वापस दी जाए, लेकिन फिर भी क्योंकि ऐसी पवित्र घटना हुई थी, वहाँ पर फिर से कभी पूजा नहीं गई, की गई और अभी तो उसके कोई अवशेष भी हमको नहीं दिखते। लेकिन उसके भंग के बाद भी उसके जो रुइंस थे उसका भी ज़िक्र काफ़ी सारे ट्रैवलॉग्स में मिलता है। ऐसे समय में भी शांतिदास झवेरी ने उस ही औरंगज़ेब से Shatrunjaya की रक्षा के फरमान निकलवाए थे। तो आप उनकी जो उनकी मन की जो अवस्था होगी, उन्होंने कैसे अपने इमोशंस को, अपने जो भी उनकी जो फीलिंग्स निकल रही होगी उस व्यक्ति के प्रति या फिर उस शासन के प्रति, उस पर कैसे एक ध्येय रख के ये काम उन्होंने उस समय पार किया होगा, वो एक सोचने की बात रहती है। पाँच जो मुगल शासक रहे हैं, शासक वैसे मुराद बख्श शासक नहीं था, तब वो प्रिंस थे, उनसे भी अकबर, जहांगीर, शाहजहां, मुराद बख्श और औरंगज़ेब से टोटल नाइन फरमान निकलवाए थे। तो ये समय कुछ तीर्थ का भंग नहीं हुआ था, लेकिन भंग ना हो उसका ये एक प्रिकॉशनरी एक कोशिश थी। और बाद में सेठ शांतिदास झवेरी ने उसके बाद जो वहाँ के जो रजवाड़े थे palitana राज्य के, उनके साथ रखोपा करार किया था और उससे भी Shatrunjaya के प्रोटेक्शन का एक मेजर लिया था, जो एक दूसरा ही विषय है, किसी और दिन उस विषय पर चर्चा कर सकते हैं। तो यहाँ तक का हम इतिहास यहाँ पर उस रखते हैं कि Shatrunjaya के ऊपर जो जो भी आक्रमण हुए या उसके ऊपर जो जो भी विपत्तियाँ आई, उस विपत्ति में किस तरह से उसकी रक्षा की गई थी, उसके लिए जो भी श्रद्धालु थे वो किसी एक इंसान का नहीं था, किसी एक परिवार का नहीं था, किसी एक कम्युनिटी का नहीं था, वो सभी का था और सभी की आस्था थी, सभी की जो श्रद्धा थी उसी से ये उन्होंने अपने तीर्थ की रक्षा की थी। और हर समय में उसका उद्धार करने वाले भी मिले हैं, उसकी रक्षा करने वाले भी मिले हैं। तो ये तीर्थ की महानता है और तीर्थ के प्रति लोगों की आस्था है जिससे ये चीजें होती रही है। अ, अंत में मैं बस ये पंक्तियाँ कह के मेरी बात पूरी करूँगी। તે દિન ક્યારે આવશે શ્રી શ્રી સિદ્ધાચલ જાશું, ઋષભ જીણંદ જુહારીને સૂરજ કુંડમાં ન્હાશું, અરિહંત દેવને ઓળખી ગુણ તેના ગાશું, ઉદય રત્ન એમ ઉચ્ચરે ત્યારે નિર્મળ થાશું. ધન્યવાદ.
Wow, thank you so much Mana ji, एक बहुत ही अद्भुत टॉक सेशन के लिए। आपका टॉक सेशन था आपकी बात से अब हम गिरिराज के इतिहास के एक नए पहलू से जागृत हुए हैं और अब जब भी palitana जाएंगे, गिरिराज की यात्रा करने जाएंगे, तो इस महान तीर्थ की स्पर्शना करते समय इसके इतिहास के इस पहलू का स्मरण कर और भी हम कृतज्ञ हो गए। बहुत ही सुंदर आपका एक टॉक सेशन, और जिस तरह आपने हिस्ट्री थी, जो अलग-अलग डायनेस्टी थी, किन्होंने Shatrunjaya का उद्धार कराया, उद्धार शब्द है, उसकी डेफिनेशंस अलग-अलग क्या है, ये सब बहुत ही डिटेल में और बहुत ही अच्छी तरीके से बताया। उस बदल मैं आपका सभी दर्शकों की ओर से बहुत बहुत आभार अभिव्यक्त करता हूँ।
धन्यवाद।
और अब मैं ये सेशन दर्शकों के लिए भी ओपन रखना चाहूंगा। अगर किसी कोई प्रश्न पूछना है माना जी से डायरेक्टली तो आप हैंड रेज कर सकते हैं, या तो आप चैट बॉक्स के अंदर टाइप भी कर सकते हैं। सो माना जी, ज्यादा समय ना लेते हुए हमारे दर्शकों की ओर से कुछ प्रश्न आए हैं। उसमें पहला प्रश्न ये आया है, Shatrunjaya के बारे में कहते हैं कि इसकी तलहटी एक समय में वर्तमान मुंबई के सोपारा तक थी, जिसे नाला सोपारा कहते हैं मुंबई का, वहां तक उसकी तलहटी थी। क्या इसका मतलब है कि ये पर्वत पहले इतना विशाल था? इसके ऊपर आप थोड़ा लाइट डालें।
शत- जी, अ, ये तो आज ही मैंने पहली बार सुना। मैंने वडनगर तक सुना था जो कि अहमदाबाद के भी नॉर्थ में है, और वड-, वडनगर का एक नाम आनंदपुर, अ, भी है, और आनर्त आर्कियोलॉजिकल रेफरेंसेस अलग है। तो, अ, लोग कहते हैं कि वो, वो नाम जो है आन-, आनंदपुर, वो वल्लभीपुर के किसी, अ, डिस्ट्रिक्ट का था, यानी कि वो वडनगर तक नहीं था। तो वैसे ही ये जो सबसे पहली तो बात की आपने जो कहा कि मुंबई के नाला सोपारा तक, मुझे सबसे पहले बीइंग एन एकेडमिशियन और being a researcher I would like to know the reference first of all, क्योंकि ये जो, अ, वडनगर का रेफरेंस है ये हमें प्रबंध चिंतामणि में मिलता है आचार्य मेरुतुंग के तेरहवीं शताब्दी के, तो वहां तक भी मिलता है तो कुछ बात हो सकती है। लेकिन यहाँ पर जो हमारा ज्योग्राफी है, जो आर्कियोलॉजी है और जो पारंपरिक मान्यता है, उनमें कुछ मेल नहीं बैठता, और मैं मेरी बुद्धि की लिमिटेशन कहूंगी कि इस पर मैं कुछ बोल नहीं सकती क्योंकि मुझे खुद नहीं पता है। लेकिन हाँ, अ, पहले के समय में कहते थे कि संघयन अलग थे, क्षेत्र बड़ा था, Shatrunjaya का अलग-अलग आरे में उसका जो क्षेत्रफल था वो भी अलग था, तो हो भी सकता है, हम उस पर कह नहीं सकते, मैं नहीं कह पाऊंगी।
जी जी, एक्चुअली क्या रिसेंटली सोपारकनो इतिहास करके एक बुक पब्लिश हुई है, तो उसमें ये सब Shatrunjaya के रेफरेंस, वस्तुपाल तेजपाल के रेफरेंस वगैरह सब है और कुछ मेंशन किया था, तो जो भी दर्शक हैं उनको ये जिज्ञासा थी कि इसके ऊपर और डिटेल में जाने।
अच्छा, अच्छा, मैं देखना चाहूंगी।
जी। जी जी, श्योर श्योर, हम कनेक्ट करवाएंगे आपको। एक और प्रश्न आया है जो हिस्ट्री से संबंधित नहीं है बट वर्तमान के संबंधित है, और उसमें प्रश्न ये आया है कि वर्तमान में इलीगल माइनिंग्स और जैनेतर लोगों के द्वारा इस गिरिराज में जो संकट आए हैं उस पर आपका क्या कहना है?
तीर्थ है और वैसे जैसे हम हमारा जो पारंपरिक उल्लेख है उसमें तो कहते हैं कि Shatrunjaya शाश्वत तीर्थ है, यानी कि इस काल चक्र के अंत तक वो रहेगा। तो लेकिन अभी से पहले भी Shatrunjaya के ऊपर काफी सारी आपत्तियां आई हैं, अभी भी आ रही हैं। तो एज अ jain हमें जागृत होना चाहिए। और अ, अ, पहले तो ये सब जो फरमान थे उसमें पूरे के पूरे गिरिराज का ही अ, जो अथॉरिटी थी वो jain कम्युनिटी को लीगली दी गई थी, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। तो हमें एज अ jain हर जैनों को जागरूक हो के इस चीज में अ, अपना अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहिए, जो जो भी लीगल प्रोसेसेस है, क्योंकि जैनों ने कभी भी आक्रामकता से चीजों से डील नहीं किया है। उन्होंने जो जो भी प्रॉपर चैनल्स है उससे अपना विरोध प्रदर्शित किया है। हालांकि एक समय ऐसा भी था कि जैनों ने विरोध प्रदर्शन करने के लिए एक साल और दो महीने ऊपर कुछ दिन गिरिराज की यात्रा की ही नहीं थी। तो इस तरह से हमें प्रॉपर चैनल्स थ्रू बताना चाहिए। और बाकी तो जो हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं जानते ही हैं, लेकिन from my side I should say that every Jain should take this up as a personal cause. कोई करेगा ये नहीं समझना चाहिए, अपने से जो हो सके वो जरूर करना चाहिए।
जी जी, thank you so much Mana ji आपके व्यूज शेयर करने के लिए। आ, हमारे व्यूवर्स में से राहुल जैन को आपको प्रश्न पूछना है। राहुल जैन जी, आप अनम्यूट कर सकते हैं।
जी, jaijinendra. अ, मेरा प्रश्न है, अ, जैसे कि आपने जीर्णोद्धार के बहुत सारे अर्थ बताए, तो जीर्णोद्धार और प्रतिष्ठा उस दोनों में क्या अंतर है? What is the difference?
प्रतिष्ठा यानी कि अ, मंदिर में मूर्ति की स्थापना करना, और जीर्णोद्धार का सामान्यतः अर्थ ये होता है जब मंदिर जर्जरित हो जाता है तो उस मंदिर का रिनोवेशन करवाना, मतलब टूटी फूटी चीजों को रिप्लेस करना या फिर उसको प्रोटेक्ट करना, कंजर्वेशन करना, ये जीर्णोद्धार का अर्थ हुआ। लेकिन उद्धार का मतलब दोनों ही होता है।
जी जी।
और एक प्रश्न है, जो आपने म- मूर्ति बताई थी कुल देवी की, उसके पास एक साधु या किसी की मूर्ति थी, वो किसकी थी?
हाँ, ये जो अ, कुल कुलदेवी की जो मूर्ति है उस उसमें तो नीचे, क्योंकि ये जो सच्चिका माता जो ओसवाल वंश की कुल देवी है, वो अ, जो महिषासुर मर्दिनी जो हिंदू देवी है उन्हीं का सम्यक्त्व उन उनको सम्यक्त्व प्राप्त करवाया था ये जो अ, उपकेश वंश के जो आचार्य थे। तो वो जो महिषासुर मर्दिनी का जो आइकोनोग्राफी है यानी कि मूर्ति विधान है, उसी को यहाँ पर सच्चिका देवी की मूर्ति में follow किया है। तो यहाँ पर नीचे तो अ, ये महिष अ, यानी कि जो अ, भैंस अ, पाड़ो जो जिसको गुजराती में कहते हैं वो दिख रहा है, और साथ में एक छोटी सी ह्यूमन फिगर है, वो तो भक्त की ही कह सकते हैं। और महिष के ऊपर जो एक फिगर है उसकी आप अगर बात करें तो वो वो राक्षस जो महिषासुर था वो हो सकता है, लेकिन यहाँ पर हमें पूछ
नहीं, वो जो पास में मूर्ति है ना, वो किसकी है?
एक second, just a second, I I show you.
देवी के पास में एक मूर्ति थी।
हाँ जी, यहाँ पर
हाँ, ये पास वाली ऐसे साधु जैसा लग रहा है एकदम।
इसके ऊपर यूपी शाह का एक पूरा आर्टिकल है, सम इंस्क्रिप्शंस ऑफ Shatrunjaya, जिसका मैंने रेफरेंस यहाँ पे दिया है। अ, ये जो लास्ट रेफरेंस है, some inscriptions and images on mount Shatrunjaya, उसमें इस मूर्ति की बहुत डिटेल में बातचीत की है। तो आप चाहे तो मैं पढ़ के आपको बता सकती हूँ, या आप चाहे तो ये आर्टिकल भी मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। उसके बाद मैं बताऊंगी, क्योंकि right now I am not sure. You हाँ,
एंड वन मोर, जैसे आप बताए कि पांच इस कालचक्र के अंत तक Shatrunjaya रहने वाला है, तो मतलब Shatrunjaya शाश्वत तीर्थ है या छठे आर्य जिसमें सब डिस्ट्रॉय होने वाला है तो उसमें नाश होगा?
नहीं नहीं, Shatrunjaya के बारे में हमें जो भी, जैसे कि श- Shatrunjaya लघु कल्प, Shatrunjaya कल्प वृत्ति इत्यादि जो ग्रंथ मिलते हैं, जो कि Shatrunjaya का ट्रेडिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी चर्चा करते हैं, उन सभी ग्रंथों में हर एक आरे में Shatrunjaya का क्या क्षेत्रफल रहेगा उसकी बात करते हैं। तो छठे आरे में भी वो रहेगा, उसके क्षेत्रफल की भी बात की गई है, और वो प्रायः शाश्वत है, यानी प्रायः तो एक ऐसा शब्द है ना जो हमारे, अ, शासन मतलब बहुत सारे उपयोग होता है, तो इट इज ऑलमोस्ट शाश्वत ऐसा कह सकते हैं,
जी जी।
हमेशा रहेगा। और उसके बाद भी फिर से वो तीर्थ की प्रभावना होगी। तो
जी जी, thank you so much Mana ji. Ramesh ji, आप भी कुछ कहना चाहते हैं?
Yeah, sure. Uh, Mana Shah, it was an amazing talk by you. I was really, uh, very impressed.
Thank you so much.
I think at your young age, what you have done the research on a very interesting subject, which is a, such an important pilgrimage of all of us in the Jain. Uh, as, as you were speaking, there are a lot of ideas were going through my mind. Uh, as a part of Jain Foundation, I would like to see how we can make this available to the larger audience whoever visits to the pilgrimage place, either through the audio or through the booklets, so that people know the importance, the history, how many times the renovation has happened, and each what is the importance of the statues, because we just go there, do the darshan of, uh, uh, the Dada, and we all come back. But I'm sure the younger generation would like to connect, and the more the history they come to know, uh, the more the, uh, belief and the faith will increase, uh, because this is something, you know, what you have started from 12th century till 20, now, uh, 20th century.
Yes. Yes. Yes.
So we are talking about at least 1,000 years what you have done the research. Amazingly done. Thank you so much. And the other thing I wanted to request you is Nilbhai and Smitaji will contact you that whenever we are visiting next time to Shatrunjaya, I would like you to join with us and, uh, uh, learn more, uh, in person from you. Thank you so much.
Thank you so much for this opportunity of sharing, uh, what has been inside my head since a long period of time.
Nilbhai.
Uh, and as, as, as like you said that you many ideas were popping up in your head while I was doing my research, it was coming and going all the time. It was like I was on Shatrunjay mentally throughout this period of, uh, 10 years since I finished my Navanu Yatra.
Don't worry, we will make the best use of, uh, whatever you have spent that 10 years, and we will make it more people to know about that. That will be Jain Foundation platform's responsibility. Thank you so much.
Ji, thank you so much Ramesh भाई, and thank you so much Mana ji for accepting our invitation. और आपने आपका बहुत ही अमूल्य समय मीन्स Jain Talks की इस मंच के ऊपर दिया और हमारे जितने भी दर्शक आज जुड़े उनको लाभान्वित किया है। तो सभी दर्शकों की ओर से भी एक बार धन्यवाद करना चाहूंगा और सभी दर्शकों को कहना चाहूंगा कि Jain Talks एक साप्ताहिक सीरीज है, हर शुक्रवार को हम इस मंच के ऊपर सब मिलते हैं और कोई ना कोई विषय के ऊपर टॉक सेशन इंटरैक्टिव फॉर्म में, लेक्चर फॉर्म में होता है। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जरूर Jain Foundation से जुड़िए, Jain Talks के साथ जुड़िए। अगले हफ्ते हमारे साथ पद्मश्री डॉक्टर कुमारपाल भाई देसाई जुड़ने वाले हैं, जो कि महापुरुषों की गौरव गाथा के अंदर आनंदघन, योगीराज आनंदघन जी का काव्य वैभव के ऊपर बहुत ही सुंदर टॉक करने वाले हैं। सो सभी उस टॉक सेशन के अंदर भी जुड़िए और अपने आसपास के लोगों को भी इस टॉक सेशन के बारे में बताएं, जिससे ज़्यादा लोग इस सीरीज से लाभान्वित हो सके और हमारे ज्ञानियों के पास, विद्वानों के पास जो अमूल्य ज्ञान का खजाना है, उनके वर्षों की मेहनत है, वो मेहनत को हम समझ सके, जान सके और उसमें स्प्रेड करने में कुछ उपयोगी बन सके। सो इसी के साथ हम पुनः धन्यवाद करते हैं सभी दर्शकों का भी और खासकर हमारे आज के वक्ता श्री डॉक्टर माना माना जी शाह का।
जी।
जी जी, thank you so much.
Sure. Or uh, whosoever is interested in reading my thesis, I can share it with all of you.
Sure sure Mana ji. So हम कनेक्ट करेंगे आपके साथ, जिसको भी थीसिस चाहिए तो उनके साथ हम आपका पीडीएफ शेयर करेंगे। So thank you so much. और इसी के साथ जगत के सभी जीवों का कल्याण हो, जगत के सभी जीवों का मंगल हो, जगत के सभी जीव हमारे मित्र हैं, कोई भी हमारा वैरी नहीं, इस भावना के साथ प्रार्थना। અણુ પરમાણુ શિવ બની જાઓ, આખા વિશ્વનું મંગલ થાઓ, સર્વે જીવો મોક્ષે જાઓ। કામે મે સવ્વ જીવે સવ્વે જીવા ખમંતુ મે, મિત્તિ મે સવ્વ ભુવેસુ વૈરમ મચ્છન કેણઈ, સર્વથા સૌ સુખી થાઓ, પાપ ના કોઈ આચરો, રાગ દ્વેષથી મુક્ત બનીને સમતા સૌ સમાચરો। सभी को मेरे प्रणाम। jaijinendra.